नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं GUJARAT COTEX LTD के क्वार्टरली RESULTS के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं RESULTS को। आपके सामने यहाँ पर जो आंकड़े दिए गए हैं वो हैं लाख में। बात करेंगे रिजल्ट के फॉर्मेट की, तो सबसे लास्ट में जो कॉलम दिया गया है वो जून 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पे जो कॉलम दिया गया है वो मार्च 22 क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो हैं जून 22 क्वार्टर के रिजल्ट। तो देखते हैं third number point total revenue को। जून 21 क्वार्टर में रेवेन्यू थे 216.46 लाख के, मार्च 22 क्वार्टर में ये हुए 486.76 लाख के। अगर हम बात करें जून 22 क्वार्टर में तो यहाँ पर 492.25 लाख के रेवेन्यू रहे। तो टोटल रेवेन्यू की यदि हम देखते हैं ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो हमें 127% की वृद्धि ईयर ऑन ईयर में होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम टोटल रेवेन्यू की बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें सिर्फ 1% की वृद्धि रेवेन्यू में क्वार्टर ऑन क्वार्टर में होते हुए दिखाई दे रही है। बात कर लेते हैं एक्सपेंडिचर की। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंडिचर। जून 21 क्वार्टर में 215.62 लाख के एक्सपेंडिचर थे, मार्च 22 क्वार्टर में ये 431.64 लाख के हुए और जून 22 क्वार्टर में 489.55 लाख के एक्सपेंडिचर रहे। तो यदि हम टोटल एक्सपेंडिचर को देखें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो हमें 127% की वृद्धि एक्सपेंडिचर में ईयर ऑन ईयर में होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें 13% के आसपास के एक्सपेंडिचर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में। बात करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की, तो देखेंगे नाइन्थ नंबर पॉइंट को, प्रॉफिट बिफोर टैक्स को। जून 21 क्वार्टर में 0.84 लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स थे। मार्च 22 क्वार्टर में ये 55.12 लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स में कन्वर्ट हुए और जून 22 क्वार्टर में 2.70 लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स रहे। तो यदि प्रॉफिट बिफोर टैक्स को देखें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें ईयर ऑन ईयर में 221% की वृद्धि प्रॉफिट बिफोर टैक्स में होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें कंपनी के प्रॉफिट बिफोर टैक्स घटते हुए नजर आ रहे हैं। अब हम बात कर लेते हैं इलेवेंथ नंबर पॉइंट की, profit oblique loss for the period from continuing operation की, कंपनी की नेट प्रॉफिट की। जून 21 क्वार्टर में 0.84 लाख के नेट प्रॉफिट थे, मार्च 22 क्वार्टर में ये 55.34 लाख के प्रॉफिट में कन्वर्ट हुए और जून 22 क्वार्टर में 2.70 लाख के नेट प्रॉफिट रहे। तो यदि हम नेट प्रॉफिट को देखते हैं ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें 221% की वृद्धि नेट प्रॉफिट में ईयर ऑन ईयर में होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें कंपनी की जो नेट प्रॉफिट है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में घट, घटते हुए नजर आ रहे हैं। ओवरऑल RESULTS की बात की जाए तो हमें कंपनी का ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस बेहतर होता हुआ दिखाई दे रहा है। 221% के प्रॉफिट हुए हैं ईयर ऑन ईयर में। धन्यवाद।